हेखे हलो स्टूडेंट आज का क्लास क्लास मानिट का फिजिक्स का है इसे पिछले वाले वीडियो के वाले विडियो Pod कर दो होगा विषमक तबर कोस्चन के बारे में देंदे हैं तो आए दखाया टिस। ऑप तरउंड के समंध में कुछ परिवासा है पर दनात जिसमें हम जानेंगे आयाम क्या होता है और का क्या होता है और मिति क्या होता है कला क्या होता है तरंग क्या होता है तरंग क्या होता है तरंग क्या होता है तरंग के बारे में जानेंगे धवन की तरंगों के अभिष्थी के अलाहर पर बरिकरों के बारे में जानेंगे और यह आपका ह कि आयां कि आयां पर आसानी से समझ सकते हैं कि कि किसी माध्या में संच्राइब आर माध्याम घक्षानि स्थाफ्ण कि दोनु ओर जितना दिगतम स्थापन होता है उसस कbadbari कोया तो जैसे आपके यह आधिक्तं स्था न हाल दिखाया है देखेल हाए दियों के आयाम को दिखाया सबते हैं किसी माध्या में तरंग संद्रौत किसी माध्यां में तरंग संचराण होने कौना होने पर माध्यां का कौना माध्यां का कौना दोनों और माध्यां का कौना अपनी साम्य इस्थति कि दोनों और अधिकतम माध्यां जिस्थापन होा सिथति कि दोनों और अधिकतम जिस्थापन अधिकतम जिस्थापन ते हैं आयाम कहते हैं आयाम को सिमाले से दवस्य किया जाता है कि यह हो गया आयाम के बाद आवर्थ काल कि आवर्थ काल को डिफाइन करना हो थासानी से हम डिफाइन कर सकते हैं यान किसी माध्या में तर्म संचर होने पर एक कंपन पूरा करने में जितना समय लगता है वह है उसका आवर्थ काल कालाता है यह से यहां से यहां आधा हुआ यहां से यहां पूरा हुआ पूर चक्कल रहाने में जितना समय लगता है वे उसका अवाल का लादा है तो कर दो किसी माध्याम में किसी माध्याम में तरंग संचरा हो में पार माध्याम का कुईकर माध्याम का खुई कर एक कमपन पूरा करने में एक कमपन पूरा करने में जितना समय लेता है समय लेता है वा समय उसक तरंग का आवत का कहाता है आवत काल करड़ती कराता है एक अवा का बरा यह अवर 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 अभी अवर अवरती आई पूरा दो का को सब्सक्तेंग इव को इंक परकारिपर अवर एक से कर दोंदी ना कमपन कर दिया आई किसी माध्याम में तरंग संचरा होने पला है माध्याम का कौन एक सेकेंड में जीतना चपकर लागाती है चपकरों की इस संख्या को आजिती यन कहते हैं कहते हैं इसका मात्रक इसका मात्रक होता है आजिती यन और टी में जो संब्सक्राइब रहा है यन इस इंपर टू अपर टी होता है ये जो टापिस्था आयाम आवर्तकाल आवित्ति के बारें जाने जुना देख लिजे कोई कमपनकारी कोड़ अपने साम इस्थिति के दोन तरब जितना दिक्तम विश्थाबन होता है उसे आयाम कोथे हम कोई कमपनकारी कोड़ों एक पूरा चक्काल लगाने में जो समय लगाता है वह उसका वर्तकाल करता है आगेती यानि कोई कमपनकारी कोड़ एक सेकेंद में जितना कमपन करती है उस कमपनों की संख्या है उसकी तालूती करती है कब आई देख अगला जो टापिस है वा पहर कलाप कलाप कि बारे में को सुप्तेर क्यार कंपन करते हुए किसी कामपन करते हुए किसी कर की किसी छाल कर फिर किसी छाल किसी इस्टी उसकार की का बारे में करते हुए किसी छाल करते हैं कला कर लाता है किसी छाल उसकार उस छाल की इस्टी कला कलाएगा जो जोगत की दिशा प्रकट करते हैं किसी कल की किसी छाल इस्टी उसकार की कला कलाएगा जोगत की दिशा को प्रकट करते हैं किया ख़र जोगत जोगता है किसा तरह जैंडत करते हर छाल किरते ऐसे दिशा के प्रकट करते हं तरंग एक पूरे कंपल में, तरंग जितनी दूरी तैक आती है, वह दूरी फुसर तरंग का तरंग धायर्य कहना ताहर, देख आये, यानि या आपका मैफ्समा अधिकतम इस्थापन इस्थापन या जो बीच की दूरी है, जो तैक आपरिदी ये कम पनूर जाया है, ते जो बीच की दूरी है, ते जो बीच की दूरी कहा लागी तरंग, धायर का लागा, तरंग धायर्य को किसे लिप्रेश करते हैं? लेंदासे, किसे लिप्रेश करते हैं? लेंदासे, आप आयर्य तरंग का बेव, तरंग का बेव, क्या को सकता है, कोई तरंग, एक सिकन में है, जितनी दूरी, जितनी दूरी, तर करती है, अब आफो दूरी, जितनी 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 दूरी में आप सम्वंद्ध का होगा विम्रा पर यान लब्दा होगा भी मेरा पाति के शम्वंद्ध में कुछ परबासान है जिसमें आए आएंग आएंग का आविक्ति काला तरह भे और तरह बीड़ अब जाने हमको ताह सो अगला आपका तारप्त वार तारप्त को डिफाइन करना हो तो कैसे डिफाइन करेंगे द्ध्वां की याविती आगिति जीतनी अदीगोई जीतनी अदिक गोई जीतनी अदीगों श्का तारप्त वार फुर्त नहीं अधिक होता है यानि काने का मतलव है कि जो तरह तो होता है ध्रान की अभिस्ति पढ़ी करने करता है अगर ध्रान की अधिक होगी तुसका तरह तो नहीं का होगा और अधिज्ति के अधिक होगे द्रान तरह तो अधिक करता है जाएं ध्रान तरह तरह तरहन तर्मों के अधिक के अधिक होगा कि अरहार पर बारी करांग तर्भानी तरंगों के आविर्थी के अरहार पर जो बारी करांग होगा तीन प्रकाश होगा पाला आप खराएगा आप आप स्वराबे तरंग है क्या करेंगे वे तरंगे जिनकी आपरति जिनकी आपरति इस हतोर जाएगा इस हतोर सिक्काम होती है करेंगे जिसका थी है जिसरफ यह दी सिक्काम होगा वा आप स्रफ करेंगे जिस्राप करेंगे जिस्रापका है स्राप वेतरंगें, यानि वेतरंगें, जिनकी आविती, 20 हाटार्ज से हैं, के बीच होता है, श्रव्य तरंगें, का राती है, पर जिनकी आविती, 20 हाटार्ज से, श्रव्य तरंगें, तीसरा आपका, परा श्रव्य तरंगें, परा श्रव्य तरंगें, जिनकी आविती, 20 हाजार, आटार्ज से, अधिक होती है, परा श्रव्य तरंगें, तरंगें, काते हैं, यह आपका, आज का टापिक्स है, वो टापिक्स रहा, टापिक्स क्या रहा है, तरंगें, के सर्मन में कुछ परिवासा है, उसमें आपका पहला आयाम, आयाम के बारें बता हैं, कि कोई कमपन कारी कोण, अपने सांग इस्तिकी के दुरों अधिक्तर दिश्थापन करता है, वही उसका आपका लाता है, आवर्त का बताए गया है, कोई कमपन कारी कोण, एक चक्कर पुदा करने में एक कमपन कुदा करने इतना समय रहता है, वही उसका आवर्त का लाता है, आवर्ती, आवर्ती का होती है, कि कोई कमपन कारी कोण, एक सेकंद में जितना चक्कर करती है, तो चक्करों की संख्या उसकी आवर्ती का लाती है, उसके वाद आपका कला हुआ कला कियों कि कि छलक कोण की णिसाओ को ब्याद़ करता आहिए और पर कला ऐगा तरण है यक कंपन पुरा करने में जितना बुरी तब करेगा वा दोरी इसका कला आएगा आपकाई में कोई परकारे को जितना दुझत करता है वह दुझत तरंग करता है उसका दगी आधिक होता है द्धन तरंगों के अभीति के अदार्प बरिक्रा नमों ने किया स्रब तरंगे अब सरब तरंगे प्रासरब तरंगे वे तरंगे होती हैं जिनकी अभीति बीस हटर से कम होती है अब सरब तरंगे का लाती हैं सरब तरंगे क्या होती हैं जिनकी आविर्टी वीस से हटर से वीस हजार हटर के बीच में होती है उसे सरब तरंगे कहते हैं और आपका परासरब तरंगे किसे कहते हैं वे तरंगे जिनकी आविर्टी वीस हजार हटर से अधिक होती है उसे परासरब तरंगे कहते हैं यह आज क करेंगे तब तक इलिए आपको नानेवाद